ये किंग रॉट है, ये भी एक सेमी स्पर वैरायटी है और एक हाई कलर स्टेन है। ये भी 100 परसेंट कलर्ड वैरायटी है, लेकिन इसका जो कलर डेवलपमेंट है इसका भी वॉलनट स्टेज के बाद स्टार्ट होता है। ये Z1 से हल्का सा लेट इसमें कलर आता है। Z1 और इसमें अगर कलर डेवलपमेंट का स्टेज हम देखें तो जिस तरह का Z1 आज दिखता है इसमें उतना कलर आने में लगभग छः से सात दिन ये लेता है। किंग रॉट Z1 से छः सात दिन लेट है और लास्ट में जब फुल मैच्योरिटी पे हम देखते हैं, जब फ्रूट की प्लकिंग होती है तो Z1 उस टाइम पूरा आपको काला दिखता है और जो किंग रॉट है, किंग रॉट आपका जो है उस टाइम इसमें इतना ज़्यादा डार्क कलर नहीं होता। लेकिन अगर हम इसको एक हफ़्ते और छोड़े तो ये भी वैसा ही लास्ट में बिल्कुल सेम बनता है। तो जिस कलर वैरायटी में कलर डेवलपमेंट जितना अर्ली होता है, जितना जल्दी वो कलर छोड़ देगा उसमें साइज़ उससे हल्का सा कम होगा। लेकिन जिस वैरायटी में कलर हल्का सा लेट है उसमें साइज़ भी आपका हाई कलर के वाली वैरायटी से थोड़ा सा ज़्यादा होता है। तो मैं आपको एक फ्रूट इसमें से मैं दिखाता हूँ, ये किंग रॉट है। Z1 इस स्टेज पे मैंने अभी दिखाया था, Z1 पूरा चारों तरफ से उसमें जो है पूरा लाल हो गया है, जबकि किंग रॉट आप ये देख सकते हैं इसमें अंदर वाली साइड से अभी भी इसमें थोड़ा सा कलर आना बाकी है। लेकिन अगर आप ग्रोथ वाइज देखें तो अच्छी ग्रोथ है, विगरस ग्रोथ है इसकी। ये आप देख सकते हैं किंग रॉट की जो फ्रूट फिनिशिंग है, फ्रूट शाइनिंग है, और इसमें रस्टिंग रस्टिंग जो है ये भी आपकी प्रैक्टिसेस पे डिपेंड करती है। रस्टिंग और जो शाइन है फ्रूट की वो आपकी प्रैक्टिसेस पे डिपेंड करती है। ये आप देख सकते हैं ये किंग रॉट है और किंग रॉट में अभी इस स्टेज पे हल्का सा अंदर स्टिप्स दिख रही है, जबकि Z1 अभी पूरा लाल हो गया है। तो इसकी जो सूटेबल एलिवेशन है वो हमारी ऑब्जर्वेशंस के हिसाब से मैं इसको रिकमेंड करूँगा। इसको 6000 से ऊपर इस वैरायटी को हम लगा सकते हैं, क्योंकि 6 से नीचे और भी वैरायटीज़ के हाई कलर स्टेन्स हैं जिन जो हम वहाँ पे लगा सकते हैं, ऑप्शंस और भी है। 6 से ऊपर आप इसको 7500 फीट तक ले जा सकते हैं, लेकिन अगर आपके सॉइल में मॉइस्चर अच्छा है तो 7700 तक आप इसको किंग रॉट को आप ले जा सकते हैं। तो इसके ऊपर जो वेराइटीज़ है वो अलग है, मैमा मास्टर है या फिर और ऑप्शंस है, इसलिए इससे ऊपर मैं इसको रिकमेंड नहीं करूँगा।